हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मैं नबील। एप्पल ने फाइनल रिलीज कर दिया है iOS 17.5 का RC वर्जन। RC वर्जन जो होता है ये फाइनल स्टेबल वर्जन ही होता है। ये आपको अगले हफ्ते देखने मिलेगा आपके सभी के iPhone पे। फिलहाल इसका जो फाइनल वर्जन पहले हमको मिल चुका है उसके बारे में सारे डिटेल्स मैं आपको दे देता हूँ। इसमें वैसे तो बहुत सारे फीचर्स है, लेकिन जो इंपॉर्टेंट फीचर्स है जो नए आए हैं इस पर्टिकुलर वर्जन के अंदर वो मैं आपको बताऊंगा। और कंप्लीट फीचर के लिए iOS 17.5 की आपको फाइनल स्टेबल वर्जन जब आएगा OTA के जरिए से, उसके जो वीडियो बनाऊंगा मैं उसके अंदर आपको सारे डिटेल्स मैं दे दूंगा। बाकी इवेंट की वीडियो I hope कि आपने देखी होगी, नहीं देखी होगी तो डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट में लिंक पिन कर दूंगा, उसको भी जरूर चेकआउट कर लेना। iOS 17.5 का RC वर्जन जो है इसका जो अपडेट का साइज है ये आप देख सकते हैं बहुत बड़ा है, 6.36 GB का। लेकिन आपको जो फाइनल स्टेबल वर्जन मिलेगा उसका update size इतना बड़ा नहीं रहेगा, क्योंकि वो एक छोटा सा अपडेट रहता है, मतलब एक जीबी डेढ़ जीबी का, छोटा तो नहीं बोल सकते लेकिन इससे काफी छोटा रहता है। और ये अपडेट फुल क्यों रहता है, क्योंकि यहाँ पे टेस्टर्स के लिए अपडेट जो है एप्पल पुश कर रहा है और कंप्लीट iOS system री इंस्टॉल करता है। जैसे आप मैकबुक से या आपके विंडोज के Laptop से कनेक्ट करके री इंस्टॉल करते हो वैसा होता है, ताकि कुछ भी प्रॉब्लम है तो यहाँ पे वो प्रॉब्लम जो है निकल जाए। तो यहाँ पे काफी सारी चीजें जो कि इसके अंदर मेंशन है वो भी मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। लेकिन यहाँ पे सबसे पहले देख लीजिए कि अपडेट से पहले का बिल्ड नंबर वगैरह क्या था, modem फर्मवेयर क्या था, वो सब चेक कर लेंगे। अपडेट से पहले 7.5 ही था क्योंकि बिल्ड नंबर अलग था, और यहाँ पे modem फर्मवेयर जो है 1.60.02 था। अपडेट से पहले ये अवेलेबल फ्री स्पेस थी 66.25 GB की। अपडेट से पहले का बिल्ड नंबर के एंड में बी था, और अपडेट के बाद यहाँ पे जो अवेलेबल फ्री स्पेस है वो थोड़ी सी कम हो गई है, एक जीबी कम हो गई, बाद में वापस वो आ भी जाती है, तो वो भी हम चेक करेंगे। 17.5 का जो iOS version है वो 17.5 ही रहने वाला है। modem फर्मवेयर भी आप देख सकते हैं, इसके अंदर कोई भी डिफरेंस यहाँ पे नहीं आया है। लेकिन बिल्ड नंबर आप देखेंगे तो यहाँ पे एंड का लेटर जो है वो हट चुका है। इसलिए हट चुका है क्योंकि यही फाइनल स्टेबल वर्जन होता है। अगर एप्पल कोई RC2 नहीं निकालता तब तो आपको यही update exactly same build number के साथ आगे भी देखने मिलने वाला है OTA के जरिए से। पिछले वाले अपडेट के अंदर जो एक फीचर आया था वो यहाँ पे मैं एक रिपीट कर देता हूँ, बाकी सारे फीचर्स मैं रिपीट नहीं करूंगा क्योंकि वो सारे फीचर्स मैं आपको इसके फाइनल स्टेबल वर्जन में आपको बताने वाला हूँ। साइड लोडिंग थ्रू वेबसाइट, ये एक बड़ा फीचर आया EU के लिए, और ये साइड लोडिंग वाले सारे फीचर्स EU के लिए आए। EU मतलब यूरोपियन यूनियन, उसके अंदर जो कंट्रीज है उनके लिए, क्योंकि उन्होंने बोला है कि नहीं भाई ऐप स्टोर से ही हमको ऐप्स डाउनलोड नहीं करना है, कहीं से भी डाउनलोड करना है, जहां से हमारी मर्जी हो, हमारा फोन है, हमारी मर्जी, हमने उसको पैसा दे दिया। तो ये एप्पल को मानना पड़ा, वहां की गवर्नमेंट ने प्रेशराइज किया और उन्होंने मानने के बाद साइड लोडिंग अलाउ कर दिया। साइड लोडिंग में जैसे एंड्रॉइड में आप APK files जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं, इंस्टॉल कर सकते हैं फोन में, वो आप iPhone में भी कर पाएंगे, लेकिन इंडिया में अभी ये फिलहाल पॉसिबल नहीं, यूएस में भी नहीं है, सिर्फ यूरोपियन यूनियन में। तो साइड लोडिंग से रिलेटेड अपडेट ये है कि साइड लोडिंग ना सिर्फ थर्ड पार्टी मार्केट प्लेसेस से आप कर सकते हैं ऐप स्टोर से, बल्कि जो वेब ब्राउजर्स है उनसे भी कर सकते हैं। यानी कि सपोज कि कोई गेम है, उसका एक वेब ब्राउजर पे उन्होंने पेज बना के रखा है, वेबसाइट बना के रखा है, उसको आप वेब ब्राउजर से एक्सेस करते हो, सफारी से एक्सेस करते हो, अब वहां पे उस पेज पे ही उसका ऐप जो है उन्होंने रखा हुआ है, वहां से उसकी फाइल डाउनलोड करके आप अपने फोन में इंस्टॉल कर सकते हैं। आपको ऐप स्टोर में जाके उसको इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं, और ऐप स्टोर में वो फाइल नहीं भी रहेगी, वो प्रोग्राम नहीं रहेगा, वो गेम नहीं रहेगा, तब भी ये काम करेगा। आपको बताइए कि एयरपॉड्स जब आपके पास रहते हैं आपके खुद के, तो आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन नहीं आता कि भाई कोई एयरपॉड्स आपको ट्रैक कर रहे हैं। लेकिन कोई एयरपॉड्स जो है अगर आपके कार वगैरह में रख देते हैं आपको ट्रैक करने के लिए तो वो चीज जो है यहाँ पे आपके iPhone पे दिखाती है। लेकिन अब आपको आपके एप्पल आईडी से लिंक्ड सभी डिवाइसेस के ऊपर वो चीज दिखाएगी। अगर एक थर्ड पार्टी ट्रैकिंग डिवाइस आपके फोन के या आपके मैकबुक के या आपके वॉच के नियर बाय है तो, तो ये भी अच्छी चीज है। क्रॉस प्लेटफॉर्म जो है इन्होंने ये ट्रैकिंग डिटेक्शन जो है एनेबल कर दिया, वो इस वाले अपडेट में आपको देखने मिलने वाला। अभी इस वाले अपडेट के अंदर आने वाले एक बड़े फीचर के बारे में बताता हूँ मैं आपको, जो कि है रिपेयर मोड। अब रिपेयर मोड क्या है आप देख सकते हैं, यहाँ पे काफी सारे एप्पल डिवाइसेस मेरे फाइंड माई के अंदर आपको नजर आ रहे हैं। कुछ मैंने मतलब चार्ज करके नहीं रखा है इसलिए नो लोकेशन फाउंड वगैरह दिखा रहा है। बाकी ये जो डिवाइसेस है इसको मैं रिपेयर मोड में भी डाल सकता हूँ। अब ये रिपेयर मोड क्या होता है, अब यहाँ पे समझिए कि मैं अपने एक फोन को, जैसा मेरा यहाँ पे 14 प्रो मैक्स रखा हुआ है, इसको मैं रिपेयरिंग के लिए देना चाहता हूँ, लेकिन मैं अपना फाइंड माई ऑफ नहीं करना चाहता। जब आप रिपेयर को देते हो, एप्पल सर्विस सेंटर में देते हो, कहीं भी देते हो, तो लोग बोलते हैं फाइंड माई ऑफ करके दो, लेकिन मैं चाहता हूँ कि मेरा फाइंड माई ऑन रहे कि अगर कभी वो टेक्नीशियन बोले कि यार चोरी हो गया फोन या कुछ भी हो गया तो मैं ट्रैक कर सकूँ उसको। तो यहाँ पे मैं उसको रिपेयर मोड में डाल सकता हूँ। रिपेयर मोड में कैसे डाल देंगे, तो ऐसे यहाँ पे डिलीट पे टैप कीजिए। अब यहाँ पे देखिए कैनॉट रिमूव iPhone लिखा है, prepare this device for repair. तो आप इस वाले डिवाइस को, मतलब आपका दूसरा कोई भी डिवाइस है, उसको आप रिपेयर मोड में डाल सकते हो, ताकि रिपेयर मोड के अंदर भी फाइंड माई जो है वो ऑन रहे और आप अपने iPhone को ट्रैक कर सके। लेकिन जो रिपेयर टेक्नीशियन है वो रिपेयर भी परफॉर्म कर सके। लेकिन अभी फिलहाल मत करना, जो फाइनल स्टेबल वर्जन आएगा उस पर जाके करना, क्योंकि इससे रिमूव करने का कोई ऑप्शन दिया नहीं। अभी ये बेटा में है तो ऑब्वियसली टेस्टिंग के लिए एप्पल ने यहाँ पे इसको डाला है, तो इसको बेटर है कि अभी मत कीजिए, लेकिन आगे कभी आपको फ्यूचर में जब अपडेट आ जाएगा फाइनल स्टेबल वर्जन, उसमें एप्पल जब ये इंक्लूड कर देगा तो यहाँ पे प्रॉपरली ये काम करेगा, जिसके बाद आप जब कभी रिपेयर में अपने फोन को देंगे तो वो सही से काम करना चाहिए। रिपेयर मोड की बात कर रहा हूँ मैं। इसके अलावा दोस्तों इस वाले अपडेट के अंदर वेदर विजिट जो है उसके फॉन्ट में थोड़ा बहुत चेंज हुआ है, इससे आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये छोटे मोटे चेंजेस एप्पल जो है वो करते रहता है। थोड़ा सा अपना जो लुक है उसको एनहांस करने के लिए आप कुछ चेंज किया होगा, वो सही नहीं दिख रहा, फीडबैक आ रहा है उसके ऊपर, तो उसको भी चेंज करने के लिए एप्पल ये चीज करते रहता है। इसके अलावा इस सेटिंग्स के अंदर प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में अगर आप नीचे चले जाएंगे तो यहाँ पे passkeys access for web browser जो है उसका आइकन में थोड़ा सा एप्पल ने चेंज किया है इस अपडेट में। इस वाले अपडेट के अंदर और आपके भी फोन में आप देख सकते हैं अपडेट नहीं भी है तब भी अगर आप जेरूसलम टाइप करेंगे तो यहाँ पे कोई भी इमोजी नहीं आता। पहले यहाँ पे पैलेस्टीनियन फ्लैग आता था, लेकिन अभी ना पैलेस्टीन का फ्लैग आ रहा है ना ही इसराइल का फ्लैग आ रहा है, तो मतलब एप्पल को लफड़े पड़ना ही नहीं है, इसलिए उन्होंने यहाँ से कोई भी फ्लैग जो है वो हटा दिया है। और यूएस के लिए खास तौर पे जो ई सिम वाले आईफोन ही आते हैं, ई सिम ओनली, अपने पास तो सिम कार्ड लग जाते हैं, देखिए सिम ट्रे यहाँ पे है, लेकिन यूएस के अंदर क्योंकि सिर्फ ई सिम वाले ही आईफोन आते हैं तो वहाँ पे एक iPhone से दूसरे iPhone पे ई सिम को मूव करने में थोड़ी उनको डिफिकल्टी आती है। तो अब यहाँ पे एप्पल यूनिवर्सल लिंक एक देगा डेवलपर्स को और कैरियर्स को, जो यूज कर सकते हैं इस लिंक को, जिससे वो ई सिम इजिली ट्रांसफर कर पाएंगे एक फोन से दूसरे फोन पे। तो ये सारे नए फीचर बता दिए दोस्तों जो इस पर्टिकुलर बिल्ड के अंदर है, लेकिन इसके अलावा बहुत सारे फीचर्स है जो आपको फाइनल स्टेबल वर्जन बताऊंगा, वो देखना, उसके बाद डिसाइड करना कि आपको अपडेट करनी है या नहीं करनी है। अब यहाँ पे फटाफट से इसके रिलीज नोट चेकआउट करते हैं तो काफी सारे रिजॉल्व इश्यूज यहाँ पे आपको देखने मिलेंगे, जैसे एमएफआई एक्सेसरी से रिलेटेड एक रिजॉल्व इशू है, ऐप ट्रैकिंग ट्रांसपेरेंसी से रिलेटेड एक रिजॉल्व इशू है, साथ ही यहाँ पे जो नए फीचर्स है वो भी मेंशन है, वो ई सिम वाला जो मैंने आपको बताया वो भी यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया हुआ है, और यहाँ पे स्टोर किट से रिलेटेड भी काफी सारे रिजॉल्व इश्यूज है। साथ ही वॉलपेपर का भी एक बग था जिसमें नया वॉलपेपर जो है सेट नहीं होता था, वो भी यहाँ पे रिजॉल्व किया गया है। अब नेटवर्क परफॉर्मेंस की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे कोई नया मोडेम फर्मवेयर नहीं है, लेकिन आपको देखने मिलेगा क्योंकि आप 17.4.1 से अपडेट करेंगे 17.5 पे तो डेफिनेटली आपको modem फर्मवेयर नया देखने मिलेगा। और इस वाले modem फर्मवेयर में भी हम स्टेबिलिटी ही एक्सपेक्ट कर रहे हैं, जो कि चल रहा है पिछले दो तीन बेटा से। तो यहाँ पे टेस्ट भी हम कर रहे हैं, सब कुछ ठीक है फिलहाल तो, लेकिन जब फाइनल स्टेबल वर्जन आएगा तभी हम इसके बारे में ज्यादा बता सकते हैं। और रही बात यहाँ पे बैटरी की, तो बैटरी लाइफ के बारे में बताया नहीं जा सकता। अभी तो सभी आईफोन्स की बैटरी लाइफ कमी मिलेगी आपको, क्योंकि गर्मी का सीजन है, गर्मी में बैटरी जो है वो बहुत जल्दी ड्रेन होती है और बैटरी हेल्थ भी ड्रॉप होती है। बाकी इस वाले अपडेट की वजह से बैटरी हेल्थ ड्रेन आपको या ड्रॉप देखने नहीं मिलेगा, लेकिन बैटरी हेल्थ ड्रॉप जरूर होती है गर्मी की वजह से आईफोन्स की। और हो सकता है कि आपने सितंबर में लिया होगा, साल होने आ रहा है आपका iPhone लेकर, तो थोड़ी बहुत बैटरी हेल्थ ड्रॉप आपको देखने मिल सकती है। बाकी इस वाले अपडेट की वजह से पर्टिकुलरली कोई बैटरी हेल्थ ड्रॉप आपको देखने नहीं मिलेगी। storage भी चेक कर लेते दोस्तों यहाँ पे, क्योंकि वन जीबी storage कम हुआ था तो मुझे थोड़ा सा जो है उसकी फिक्र हो जाती है, हमेशा storage कम होता है तो एक जीबी से कुछ होता नहीं वैसे, लेकिन फिर भी चेक कर लेते हैं। तो iPhone storage में चलते हैं और यहाँ पे देख लेते हैं नीचे जाके कि सिस्टम डेटा कितना है। तो ऑन द हायर साइड है थोड़ा इस फोन के अंदर, आठ जीबी के आसपास है। मेरा जो प्राइमरी फोन है फिफ्टीन प्रो मैक्स उसमें थोड़ा कम रहता है, तो इसके अंदर ये थोड़ा ज्यादा रहता है। इस वाले बेटा अपडेट के लिए जो फोन में रखा है उसके अंदर तो हो सकता है बेटास की वजह से होगा, लेकिन ठीक है आठ जीबी कोई अनयूजुअल नहीं है सिस्टम डेटा के लिए। और यहाँ पे अबाउट में चल के भी देख लेते हैं, तो अभी भी यहाँ पे जो है एक जीबी का अवेलेबल फ्री स्पेस कम ही है। तो ये हो सकता है थोड़े दिन यूज करने के बाद वापस आ जाए या ना भी आए, लेकिन बिल्कुल जो है मिनिमम है, इससे इतना तो ऊपर नीचे होता ही है। बाकी जनरल परफॉर्मेंस ओवरऑल अच्छा है। बेंचमार्क्स मैं आपको बता देता हूँ, पिछले वाले अपडेट का और इस वाले अपडेट का स्कोर में कोई डिफरेंस है क्या, तो two five five nine six three seven eight था और two five nine one six three eight eight है इस बार का स्कोर। तो यहाँ पे ऑन द पॉजिटिव साइड ही समझ लीजिए आप, नेगेटिव में तो गया नहीं है तो कोई टेंशन वाली बात है नहीं, और नेगेटिव जाता भी थोड़ा बहुत पचास सौ पॉइंट्स तो भी आपको फर्क पड़ना नहीं है, और उससे भी थोड़ा ज्यादा चला जाता है तब भी कोई डरने की बात नहीं है। फोन कभी कभी अपडेट के बाद जब हीट हो जाता है, अपडेट के बाद सारी चीजें ऑप्टिमाइज करता है, उस टाइम पे थोड़ा सा स्कोर कम भी आता है, लेकिन मैंने मेक श्योर किया कि थोड़ा ठंडा हो जाए फोन, उसके बाद ही मैं टेस्ट करूँ। बाकी यहाँ पे जीपीयू स्कोर देख सकते twenty three thousand two twenty eight था और इस बार का थोड़ा सा कम हो गया है twenty thousand nine forty eight। फिर भी कोई यहाँ पे डरने वाली बात नहीं, ट्वेंटी टू थाउजेंड के एंड में और ट्वेंटी थ्री थाउजेंड के स्टार्ट में जो है हमारा जीपीयू का स्कोर हमेशा से रहा है, तो वही रेंज में ये चल रहा है, तो अनयूजुअल कुछ भी नहीं है। अब आपका सवाल तो ये रहेगा कि फाइनल स्टेबल वर्जन हमको मिलेगा कब, तो फाइनल स्टेबल वर्जन आपको नेक्स्ट ट्यूसडे जो है वो देखने मिल सकता है, जो है मई फोर्टीन को। अगर सब चीजें सही है तो अगले ट्यूसडे या मंडे को आपको ये नया अपडेट देखने मिल सकता है, जो कि फाइनल स्टेबल वर्जन रहेगा। लेकिन करना मत करना तब जब मैं आपको वीडियो बना के बता दूं, ताकि आपको समझ में आ जाए कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है इसके अंदर। अब क्या आपको iOS 17.5 के RC वर्जन पे अपडेट करना चाहिए? अगर आप बेटा वर्जन पे ऑलरेडी हो तो करना चाहिए, अगर बेटा वर्जन पे नहीं हो तो अपडेट करने की कोई भी जरूरत नहीं, क्योंकि फाइनल स्टेबल वर्जन एक हफ्ते ही आप लोगों से दूर है। यही दिखाने दोस्तों iOS 17.5 RC version की उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.